कि सबी विद्यारति में एक बार फिर राज के महाविद्याले राइपूर के यूटूब चैनल में स्वागत है कल हमने जो पढ़ा था कि खिल्जी वंस की स्तापना किस तरह से होती है खिल्जी करांती क्या हुआ है जलालोदिन खिल्जी की क्या उपलब्दिय है तो यह हमने क कर अबके क्लास में चल्जी ने क्या तो आजंब मठयेंगे अल्लोदिन खिल्जी जैसा कि यूडैरा है अल्लोदिन के इता ज्ताम होतीद पिछलाम दूण को कड़ा और मानेकबूर का शुभे दार बनाए ता अग्तेदारी थी पूँ किसको दी गई थी आल्लse तो अलातिन खिलजी के बारे में हम अत्यान करेंगे अलातिन खिल जी का जो वास्तिक नाम है वो अली गुर्सस को नाम था जैसा आप किसके ने पर दिका या अली गुर्सस और इन्होंने 1296 में जलाउदिन किया राजगत्य पर वह बैठे थे और 1306 तक 1296 में लेकर 1300-16aiton तक इन्होंने सासन किया था दिली सल्तनत का दूसरा महत प्रूण और सबसे दिली सल्तनत का और साथ यृ साथ खिल जीवन्स का सबसे महत-पूण और सबसे योग के सुलतान था अलाओदिन खिल जी इससे पहले भी जित्ते सुल्तां हुए और बाद में जित्ते दिल्ली सल्तनत के सुल्तां हुए उन सभी सुल्तानों में सबसे जो योग कियillar जो सुल्तान हुआ वो अलावदिन खिलजी हुआ एक बात और देहां रखना इसके बाद मुगल स्वामराजी की स्तावनोती अकवर जास तरह से अकवर ने सासन किया था उसी तरह से लाउदिन खिलजी का सासन भी बहुत महत्पूर्ण है बहुत जदा इनकी उपलब्दें है बहुत अच्छी उपलब्दें है और इसमेर पूर्ण जैस मानता है वो यह है कि यह अकवर भी अनपड़ था और यह भी बिल्कुल अनपड़ था यह पड़ा लिखा नहीं था फिर बी यह दिल्ली की सलतनत का सरवसरे सुल्टान ये बना इसका अच्छो सामराजी था अभी तक दिल्ली सलतनत की किसी भी सुल्तान ने इतना बड़ा समराजिय इस ताप इतनी किया जितना बड़ा समराजिय है दिली सल्तनत के हुश्ण खोड़ के पाकी पूरे जखन के ऊपर इसका आदेकार हो गयाता तो चयएंने का मतलब की दिली सल्तनत का सबसी योग्य सल्तान था अलाउधिन खिल जी, कुछ नवीन पर्शासनिक शेतर में, राजतिक शेतर में, कुछ नवीन परियोग भी इसके दोरा किये वे और वो परियोग कापी حथ तक सफल रहे आर्त्वयार्तिक शेतर में भी इसने कुछ परियोग किये तो कहने का मतलब है कि दिल्ली सल्तनत का सबसी योग्यतम समराड था लाउतिन खील जी और इसको पहले भी इससे काफी परिचित है अपन कि चितोड पर आकर्मन होता है पदमने के लिए ये बात हमें पता है इसके उपर भी हाले में एक मुही भी पड़ी है तो पदमने की सु पदमनी के खातिरी आकर्म चितोड पर आकर्मन किया है अलागे जितोड पर आकर्मन किया यह बात विल्कुल एतियासी ग्रूप से सत्य है परंतु कारण क्या रहा इसके बारे में अमें पूर्ण सत्यता नहीं है तो हम पढ़ते हैं अलाउदिन खिल जी के बारे में देख इसका जो हैं सामराजे के जो सीमाएं हैं या आपको इस मेप में आपको दिखाए दे रहा है कि कितना विस्तरित सामराजे हो सम्पूर्ण उत्तर भारत के साथ पहली बार देली पे को सुल्तान हुआ जिसने दक्षण भारत को आकर्मन करके उसको जीता इसकी महत्पूर जी का बच्पन का नाम गुर्शा सता हुए अलावद चलावदिन खिल जी जब तक्तवे बेठा तो इसकी योग्यता से परवावित हो कि इसने पूत्री का विवहा करती है अलावदिन के साथ करते हैं कड़ा मानिकपूर का इसको इकता दे दिया गया सहाती साथ इसे अमीर मेरे तुज़ग का पध भी दिया गया कड़ा मानिकपूर का सुब्यतार बना दिया और अउमीरे तुज़ग का पध भी दिया गया और 1296 में ही 22 अट्टूबर 1296 में को अपने चाचा जलावलू दिन चाचा और सुसूर भी था उसकी हत्या करके ये दिल्ली की गद्धी पर बेड़ जाता है और 22 अट्टूबर को ही अपना राज्य विशेख की संपन करवाता है निर्मानकारियों लाअऑदिन के दरा बार में अमीर कुस्रो-हसनन, निजामी जैसे, उच्छकोटी के विद्धवान रह देते इस आपत्यक लागे शेत्र में खिल जीर्न वर्ताकार अलाये दर्वाजा देगी इसके अलावा उसने सीरी के किले में हजार खंबा महल का निर्मान भी इसके द्वारा कराया गया अलाव दिन खिल जी की सासने वस्ता जैसे अपना राचय विशे किया करवाता राचय विशे कराने के बाद में महत्मून बात है कि इसने एक नवी उपादी धारण की जिसको कहते हैं सिकंदर देतिया सिकंदर इसानी इस उपादी को उसके मुख्य लक्ष किया कि मैं विशे करने विशे पर विशे प्राप्त करोंग जिस तरह विशे करूंगा तो पहले आप पूरे भारत को विजय करें तो इसने पूरे विशु विजय का जो लक्षे था उसको त्याग दिया और भारत जो लक्षे है उसने अपना जीवन का लक्षे बना है कि मैं पूरे भारत पे बीज़े प्राप्त करूंगा यद्देपी अलावदिन खिलिपा की सत्ता को मानेता परदान करते हुए यामीन उल-खिलापत नासीर अमीर उल-मौमनिन की उपादी दारान की इसने खलिपा की अधिपत्य को सुईकार किया है हमने पेहले केक्साव में पढ़ा है कि इस समय जो मुस्लिम जहां जहां भी मुस्लिम सासन विवस्ता थी वो सभी खलिपा को अपना राजनितिक और धार्मिक पर्मों को मानते थे और उनसे मानता ग्रहन करते थे अभी तक यह मानता थी कि जहां जहां भी मुस्लिम सामराजे स्तापिता पूरे विवस्तों में उसका पर्मों कोन होता है खलिपा तो इसने खलिपा से मानता प्राप्त की और एक उपादी धारन की यामीन उल-खिलापत नासीर अमीर उल-मौमनिन और खलिपा से अपने पदकी स्विकरती लेनी आवश्यक नहीं समझी कि उसने खलिपा को मानता थी पर अंतों जिस तरह तुतमी इसने खलिपा से मानता प्राप्त की उस तरह से मानता प्राप्त करने का इसने कोई प्रियास नहीं किया क्योंकि वो जो मैंने बताया था भी तो इसे निती पे चलते हुए अलाव दिन खिल जी ने जो धार्मिक वर्ग था जिसको उलेमा वर्ग भी कहते हैं उनका सासन में अस्तक्षेप इसने बिल्कुल कम कर दिया उसने कहा कि राजनिती अलग मामला है और धर्म अलग मामला दोनों चीजें अलग-अलग होने ही चाह बता है चाहिए वो धरम में सही हो या नहीं हो वही मानिया होगा इसलिए इसने धरम को एक तरह से राजनिती ने हिस्तक्षेप करने से मना कर दिया और राजनिती को एक अलग विशेश ने बताया सुल्तान बंते ही इसके में में सबसे महत्पूर्ण जो विचार आया कि इस तरहां की थानिते में चैसाल थाली शीनीत व्यूर्ण या करने के लिए इसमें रहाराऊइव फ्रूर्ण नेहीं को ठाथा इकान को credible के अहीं फेसों है ये विचार कब आया जब अलाउदीन खिल जी नहीं ने पारासो नहीं रिद्रा जीतने के लिए जाता है और गुजराज जीत के वापस जवाते हैं तो नवीन मुसलमानों के द्वारा उसके खिलाब विद्रो कर दिया जाता है नवीन मुसलमान कौन है भई अभी पिछली काक्सा है उन्हें पढ़ा जलावत दिन खेजी के समय में जो मंगोल आकर्मान कारी भारत आये थे आकर्मान किया था उसमें वो पराजित हो गए संदी होई और कुछ मंगोल वो लोग खांके नेतरते में दिल्ली में रह गए थे उनको क्या का गया नवीन मुसलमान तो ये नवीन मुसलमान भी गुजरात वीजे के समय साथ जाते हैं और वहां से लूट का माल जब लेकर आते हैं तो रास्ते में ये नवीन मुसलमान अल्लावदिन के खिलाव विद्रो करते हैं और लूट का माल लेकर भाग जाते हैं और ये बाद में случай का और मुहमथ का और विक रो का दमन ता मौमB मोहमद कहुं, और वह महमद कहुं चलता है, शीधा चलता रनतमबूर, और बार में यही एक कारण बनता है, रनतमबूर पर अलाउदिन के आकरवन का, तो इसही अलाउदिन वित्रों करती है, तो इसे अलावदिन बड़े चिंतित हुआ उसने कहा कि यह जो बार बार विद्रो होते हैं तो इसका कुछ हल निकाला जाना चाहिए एक विद्रो हो गया तूसरा इसी किसमें एक और विद्रो होता है कि अलावदिन की बेहन का लड़का था मलिक उमर और मंगु खां इसनों इन दोनों को हरा कर उसके हत्या कर दी इन्होंने भी विद्रो किया चौता विद्रो था दिल्ली के हाजी मौला का विद्रो इसको भी इन्होंने समाब्द किया तो बार बार जो यह विद्रो हो रहे थे तो इनसे परेशान हो गया अलावदिन और उसने चार अध्यादेश जारी किये इने विद्रों का दमन करने के लिए चार अध्यादेश जारी किये गैए पर्ताम अध्यादेश के अंत्रकट अलाउदी ने दान उपार और पेहंसन के रूप में अमेर यो दी गई बूमी जब्द कर ली गए क्योंकि अमीर जब फेह से वाले हो जाते हैं तो यह सुल्थाना क के खिलाब ये बरीर और मुनी हिन ये गुपचर अधिकारी थे इनकी नियुकती की गई तीसरा अध्यादेश के अंतरकत तीसरा एक ओडर निकाला तीसरे ओडर के अंतरकत क्या किया अलावदिन खिल जी ने मद निशेद किसरा आप जो पार्टियां होती है भांग खाना है जुआ खेलन है ने के उपर नियंतन लगा दिया उनका जो सोस्ते लाओं दिन्यूंकी वह थी कि जब मद निशेद के समय अमीर थे यह सरदार थे ये क्या करते है आपस में जो असराब पार्टियां करते हैं उनमें सराब पीके सुल्तान के खिलाप कुछ ना कुछ रणिती बनाते हैं सुल्तान के खिलाव विद्रो करने की योजना बनाते हैं इसलिए इसको बंद कर दिया चोता अध्यादेश के अंत्रकत अमीरों के पास के आपस में मेल जोल के उपर और सारजनिक समारो और वयाइक संबंदों पर परतिवन लगा दिया गया अब ये नियम बना दिया गया कि कोई सी भी दो अमीर या दो सरदारों के बीच कोई संबंद वयाइक संबंद होता है तो पहले उसकी परमिसन सुल्तान से लेनी पढ़ेगी अगला अलावदीन ने खूद मुकदम जैसे लगान अधिकारियों के जो विशेसा अधिकार थे उनको उसने समापते कर दिया अगला जो टोपिक है पढ़ेंगे सामराजी विस्तार अलावदीन दोरा अपने सामराजी का विस्तार कैसे कैसे किया गया कहां कहां उसने विजे प्राफ्त किसा और परता हम पढ़तेंगे गुजराद विजे 1288 में अलाओदीन ने उलुक खां और नुसृत खां नामक दो सेनिकों को अपने इसके सेनिक तेवाई उलुक खां और नुसृत खां इन दोनों सेना पन्तियों के नेतरतों में गुजराद के उपर आकरवन करने के लिए सेना बेजी गई गुजराद की जो राजा थे कान देव बागेला कौन थे कान देव बागेला और अलावदिन खिलजी की शेना से संगाश वह राजा करण देव पराजित हो जाते हैं और भाग के काँ चले जाते हैं देवगिरी के राजा रामसंदर देव के यहाँ जब अलावदिन सुल्तान नहीं बना भी नहीं बना था उससे पहले जब जलावदिन सुल्तान था तो जलावदिन के समय कड़ा और मानिकपूर का सुबेदार रहते हुए अलावदिन क्या करता है देवगिरी के उपर आकर्मन करता है तो गुजरात के जो कानदेव बगेला है यहां से पराजित होके कहां चले जाते है अपने पुत्री को लेकर इसे चले जाते हैं देवगिरी और देवगिरी चले जाते है इसके परशाथ, अलावदिन, सुराज, सौमनाथ और केमबे मतलब खंभाद की खाड़े इसके उपर विजए पराफ्त करता और एक महत्पूर्ण चीज की गुजरात विजे के समय है उसको एक महत्पूर्ण विखती प्राफ्त होता है मलिक काफूर ये मलिक काफूर एक तरसे ही जड़ा होता है और इसको अलावदिन इसकी योग्यता से प्रवावित होकर इसको वो प्राप्त अपने सेना में सामिल कर लेता है बाद में यही जो मलिक काफूर है अलावदिन का जो सबसे महत्पूर्ण सेना पती बढ़ता है और दक्षिन को चैनल मेर के अपर बेलावदिन्य आकर्मा करता है अलावदिन की सेना जैसल मेर गरेए जो रासपूद सासे गेद दूदा उन हैं उनके तिलक शिंग को पारा सो विजय के समय विद्रो किया करने के बाद विजरो का दमन हो गया परंतु जो नवेन मुसलमानों का एकनेतर था मेहमूत कहां वो कहां चला गया रणथंबौर और रणथंबौर को जीतना इसली भी जुरूरी था लाओ धिन खिलजी के लिए पहला तो उन्हें विद्रोईं को सरण दे दी दूसरा इसलिए कि इसको जलाड़ोदिन खिलजी नहीं जीत पया था तो उस जो जदूरी जीत थी उसको पूरा करना ता थी इसरे बात कि रन्थंबॉर दिल्ली के पिल्कुल अधिकार करना आहो श्यक है इसलिए अलावदिन खिल जी ने किया किया रन्तंबॉर के उपर आकर्मन किया तेरा सो एक में कब आकर्मन किया तेरा सो एक में तो तो तेरा सो एक में जब अलावदिन आद रन्तंबॉर के आकर्मन करता तो यहां का जो सुल्तान होता है राजा बोलनेता है मुहम्मद साह उसको और कहब इनको यहां सरण दी गई थी और जैसा कि अब मैं पता है राजतान के राजाओं के या राजबुतों के एक परंपरा रहे कि सरणागत की रक्षा करना कि कोई सरण में वेक्ति आ जाए तो उसकी रक्षा करना लाओ दिन खिल जी ने क किया कि आकर्मन किया आकर्मन में हमीरदेव पराजित हो जाता है और वीरगती को प्राप्त होते हैं हमीरदेव की जो पराजित होने का जो कारण था वो यह था कि रनमल और तो जो था ब्रतिमल और रणमर इन्होंने जो दो सेनापति थे हमीर देओं के इन्होंने दोके से किले के गेड़ खोल दिये जिससे विश्वास गात करें किले के क्योट केल दिये जिसके कान अलावदिन खिल जी रन्थमबूर जीतने में सफल रहा जो ये यूद है बाई हमीर मा कावे में इसका वनन मिलता हमको प्राप्त होता है रन्थम और आकर्मन के समयें ही अलावदिन का एक मैत पूर्ण सेनी का दिकारी भी मारा जाता नुसरुत खांँ हमीर देव की इस युद्गी वर्णन इसमें हमीर मा कावे के सासा थी हमीर रासों में भी इस गटना का वर्णन है जो यहां की रानिती हमीर की पत्निती रंग देवी या रंग दे वो क्या करती है जोहर कर लेती हो जोहर करके अपना अपनी जुजान है वो ले लेती है उनकी म राजित हो जाती थी तो वह जोहर कर लेते थे दूसरे मेयत्पूर्ण वीचे है राजस्तान में अलावदिन के द्वारा की गई है वो है चिटवड़ वीजए चिटवड़ के उपर चिटवड़ के उपर इसमें रदन करणा रतन सींका सासन था घृष्ट कर दिवार की जो र हुच ज्यास भी रवी रोध है जो दो मलीक मौमाद जाएसी है जब तो मलीक मौमाद जाएसी ने एक मां का वे लिखा पदमावत और पदमावत में उससे लिखा कि अलावदिन खिलजी ने पदमावनियों की जो सुन्दरता है उससे प्रवाईत होकर तोड़के उपर आकर मने किया पर अंतों इस गट को चीज को क्या वह एतियाशिक नहीं माना जा सकता है क्योंकि मलीक मोहमा colors की जो रचना है पादमावत उरसना काफी बाद में लिखी गई जब शीर चांस दिल्ली बाष्या बनता धिलिलीका सुल्तान वंता अस समय इस रसनापाद जासमा रचना है तो यह बहुत बादकी रचना है इस समय तो जासिक खुद भी नहीं थे and और साथ यसाथ जो जाई शी का जो यह माकावे लिखने का जो मक्षद था वो कोई बिल्कुल एतियाशिक नहीं था उस तो अपने माकावे को अच्छा बनाने के लिए उसने इस गटना का वर्णन किया एक तरह से इस गटना को उसने विश्यवस्तु बनाया और इसके कावे अत्मक रूप उन्होंने परदान किया तो कारण क्या हो सकता तो इत्यासकार मानते हैं कुछ में इत्यासकार तो पदमने वाली घटना को सही मानते हैं कि पदमने के कारण आकर्मन हुआ परंतों अधिकांस इत्यासकार मानते हैं कि इतना बड़ा दिल्ली का जो सुल्तान है एक महिला के लिए किसी राज्य के उपर आकर्मन नहीं कर सकता तो इसके आकर्मन के कारण क्या थे इसके आकर्मन के कारण थे कि जब पहला कारण था कि जब गुजरात वीचे करने गया था अलावदिन के शेना तो जो मेवाड के जो राजा थे उन्होंने इनके राजे से लाव दिने की शेयना को बुज़र्ण ने दिया उनकी किसी तरह की मदद नहीं की तो पहला कारण यह हो गया दूसरा कारण था कि मालवा के उपर आकरण करना या दक्षन बारत पर आकरण करना तो इन शेत्रों पर आकरण करने के लिए चित्तोर को बहुत ज़्यादा मैत होता इसलिए भी चित्तोड को जीतना आविशेकता गुजरात तक का जो रास्ता है वो साब जबी होगा जब चित्तोड को विजय प्राप्त करेंगे क्योंकि गुजरात है कि पुराचिन काल से भी आपार का केंदर था इसलिए तो गुजरात को जीता है तो कहने का मतलब है कि इस चित्तोड को जीते विगर गुजरात या दक्षण इपारति या मालवा के उपर नियंतने स्ताविर करना संभव हुए नहीं था इसलिए उन्होंने चित्तोड को जीतना जुरूरी समझा तेरा सुत्ती अठाइस जनवरी तिरा स्तीन को आकर्मन स्ताइब ने तोड़के उपर राणा रतन सिंग्ह युद्त में वीरगति को प्रापत होते हैं और पदमनी जैसा कि हम जानते हैं पदमनी जोहर कर लेती है अगली जो विजे है मालवा विजे मालवा के उपर भी आकर्मन किया मालवा का जो राजा थे महलक देव थे और इनके जो शेना पती थे हर्णन्द या कौन थे हर्णन्द तेरा सो पांच में लव दिन ने मुल्दान के सुबदा आयन उल मुल्क के नेतरतों में एक शेना मालवा विजे किल्य किसको बेजा आयन उल मुल्क इसको बेजा गया संगर सुआ दोनों पक्सों में लड़ाई हुई और महलक देव और हरनन्द मारे जाते हैं 1305 में किले के उपर अधिकार के साथ ती उच्छे धारा नगरी चंदेरी आधी को जीत कर मालवा समय तिल्ली सल्तनत में मिला लिया हा जाता तेरा सो आठ में एक मैंत्मून विजए राजस्तान की शिवाना के उपर आकरवन तेरा सो आठ मैं ही चीवाना युद करते हुए मारे गए शेतल देव को प्राजित करने वाले देश कमालूती गुर्ग उनको ही वहीं का सासक बना दिया गया तो सीवाना को 1308 में जेत लिया गया तो 1308 में सीवाना जेतने के बाद ही आगे बढ़ते हुए जालोर के उपराकरण किया गया जशालोर के जोई सासकते एक कानः देव, कानः देव भी कहते हैं, तो कानः देव ने तैरह सो गयारा में कमाल अदीन गुरू कि नेतृत्रतों में सुल्तान की सेनना कानः देव के उपर आकर्मौन करती है, तो 13 आकर्वन कब होता जालोर के उपर 1311 में किसके नेतरते में होता कमाल-अदीन गुर्ग के नेतरते में और साथ यसाथ इसके उपर विजय प्राप्त कर लेदा 1311 में ही नेपाल कस्मी रसम ही ऐसे भाग बचे थे जिनके उपर अलावदिन का अधिकार नहीं था लगबग लगबग सब भारत के संपून, शेत्र पे इसने अधिकार उत्तर बारत के संपून, शेत्र पे अधिकार कर लिया था है मैंक्ष्ण विजть उत्तर बारत कि जब विज्जे संपन हो गए तो उसके बाद अलावूदिन खिल जी ने दक्ष्ण विजे हैं पढ़ लेते दक्षण वारत में इस समें तीन महत्पून सकतियां थी वह देवगरी के यादों तेला गाना के काथ किये और तीसरा है द्वार समुदर के हो उस्यार यह तीन सब्सक्राइब तीन महत्पून राज्जे थे और इन तीन दो राज्जियों को अलाव दिन खिल जी के द्वारा जीता गया अल दक्षण विजे की पीछे क्या कारण था वही पहला कारण तो धन की चा किंकि दक्षण वारत बहुत संपन था दूसरा व्यापारी कारण दूसरा कारण क्या धन प्राप्त करना साथ ही साथ दक्षण वारत में समूद्री बंदर गाते तो व्यापारी सिज़े दक्षन बारत संपनता अगर इसको चीट नहीं तो दिल्ली सलतनत के जो व्यापार है वह उसमें वर्दी होती और उससे अधिक राज़सोग और सुल्तान को प्रावत होता है तीसरे बात की सामराजी वादीत अलाउदीन खिल जी सामराजी वादीत आ सकता वह अपने नें सामराजिय का ज्यादा शी ज्यादा विस्तार करना जादा था चोता कारण कि इसने दक्षण के एक राज़ देवगुरी पे तो जब सुल्टान ने तभी विजय प्रावत कर ली थी इसलिए वह दक्षणी बार्त की प्रस्थितियों से परिचित भी था अगला कारण ये के भी होता कि इसलाम का दक्षनी बारत में परचार परसार करना भी एक कारण था तो कहने का मतलब है कि इन सारे कारणों को वज़े से अलावदिन दक्षनी विजे का नेड़ा करता है और दक्षण विजय के तीनों राजियों के उपर विजय प्राप्त करता है और यहीं दक्षण बारत में ही अलावदिन खिल जी को कोईनुर का हीरा प्राप्त होता है दक्षणी बारत में पहली जो विजय है वो विजय है देवगिरी की विजय है कौन सी विजय है देवगिरी की विजय है जैसा कि हमें पता देवगिरी को 1296 में जीत लिया था बाद में उसके उपर और नियंतरा नियंतरा आकर्मन किया गया और देवगिरी का जो राजा था इ इन्होंने कि स्विकार किया था रामसंदर देव ने कि भाई में हम नियामित रूप से राजस हुआ है या वार्शिक कर दिल्ली के सुल्तान को वेजते रहेंगे पर उन्हों नहीं यह बेजना बंद कर दिया तो मलिक कापूर के नेतरते में देक्षण विजे के लिए शेना कि वेजी गई सबसे कहले देवगीरी के उपर आकर्मन किया गया तो ना राजा कांगार scroll है तो राच्थे में राजा कांग को युद में प्रास कर कापूर ने उसकी पुत्री देवल देवी को बूicus कंथी पुत्रि थी गुजरात के तो यह करण देव देवगिरी से ले गए थे किसको लेकर अपने पुत्रि देवल देवी को और इनकी चो पतने थी कमला देवी इसको तो आला कि गुजरात विजे के समय पकड़ लिया गया था और बाद में अलावदिन खिलजी इनसे विवा कर लेते हैं तो ये देवल देवी थी इनको पकड़ लिया गया अकन देव को और इनको पराजित करके इसको पकड़ लिया गया और इसको दिल्ली वेज दिया गया और जो अलाव से प्राप्त होता है। बहुत सारी हाति गोडे और व्हुत करके वापस दिल्या आता है. साथ चातर रामसंदरद्ध्ध को भी लाए जाता है do deo को सुल्ता के सामने परतुत क wspom conservatives क्या जाता है sitten सिल्टन 450 लिया, की और उधारतागा परीचे दिया कि उसने रामसंदर देव को कुछ नहीं कहा और उनके साथ उधारतागा विवहार करते हो राय रायन की उपादी रामसंदर देव को थी अब इसके पीछे कारण क्या था हलाओ दिन खिल जी ये बाद जानता था कि अगर मुझे दक्षन भारत जीतना है तो दक्षन भारत की किसी एक राजा का सहयोग मुझे पराप्त होना चाहिए तो उसने क्या क्या इसको जीतने के बावजूद भी रामसंदर देव का अपने दरबार में सम्मान करता है और उसको इससे वादा लेता है कि दक्षन भीजे में वो अलावदिन की शेना की मदद करेगा और निरंतर राजसुए देता रहेगा तो अलावदिन खिल जी रामसंदर देव का अपना मित्र बना लेता है और जब मलीकापुर्द्वार समुदर विजे के लिए जा रहा होता तो रामसंदर देव उनकी भरपूर साहिता करते हैं देवगिरी की विजे हो गई दूसरी जो मैत्पूर्ण विजे हैं वो है तेलंगान वो वारंगल राज्ये जिसके राजा थे यहां रकात्की अवंस का सासन था और राजा थे परताप रूदर देव काक्ती अवंस के सासक परताप देव तो इनके उपर आकरमा करता है राज्दा ने इनकी थी वारंगल कौन सी राज्दा थी वारंगल तो नौमबर 1309 में मलिक कापूर तेलंगाना के लिए रवाना होता रास्ते में रामसंदर देव ने मलिक कापूर की साहिता की मलिक कापूर ने हीरों की खान के जिले असीरगड के मारक पर से मारक से तेलंगाना में परवेश किया और 1310 में मलिक कापूर अपनी शेना के साथ वारंगल पहुचा परतावर उतर देवने अपने सोने के मूर्ती बना कर गले में एक सोने की जंजीर डाल कर आत्म समंड़ प्रंड सवरूप कापूर के पास बेजता है मतलब पराजे श्विकार कर लेता और अपने मूर्ती बहां बेजता है जंजीर में बंदी हुई और साथ यसास सो हाती, साथ सो गोड़े और अपार दंदरासी वार्शी कर देने के वायदे के साथ लाओ दिन खिल जी के आदिन तश्वीकार कर लेता तो दो राज़े हो गए, देवगिरी हो गया, तेलंगाना हो गया तीसरा जुदक्षन का महत्पून राज़े था, वो था होईशेल, कौन सा राज़े था होईशेल, होईशेल का सासक वीर बलाल तरित देता हुई, होईशेल का, राज़दाने थी द्वार समूदर, 1310 में मलिक कापूर ने होईशेल के लिए परस्तान किया, इस परकार 1311 में स सुल्तान एलावदिन खिलज, एलावदिन बललाल देव के खिला था, जैसे ही रामसंर देव को अनमाय, रायरायन के उपादी थी, वैसे ही इसको भी खिला, मकुट और 1610 लाग टंके की थेले इसको बेहेंट की, और इसको भी एलावदिन खिलजी ने अपना मीत्र बना लि परन्तु इस राज्य को पूर्ण तरह से जीत नहीं पाए मलिकापूर के वहली यहां लूट पाट करके दन लेके ही वापस आ गए तो यह हो गई अल्हावदिन की तक्ष्ण विजए मरतियो अल्हावदिन खिलजी की जो मरतियो है वह एक जलोदर नामा की मिमारी से हो जलोद अधर रोग से इसकी मरतियो जाती है अपने अंतिम समय वह बहुत कटिन कटनाई से वेतिकिया दो जनुवरी तेरा सो सोडा को उसकी मरतियो हो गई यह भी कहा जाता है कि अंतिम समय में अल्हावदिन को एक तवचा रोग कोड हो गया ता जिसके कांड़ बहुत परेसान रह जाता है अलावदिन की विजय राजएशिंगासन और विजय परात की विजय का दियन की अकल हम पढ़ेंगे अलावदिन के जो पुर्शैनिक परसासनिक और सने कि राजशों सुदार बाजार नियंतन विवस्ता इसका दियन हम कल करेंगे